नमस्कार दोस्तों, कल देर रात को 11 बजे के आसपास लगातार एक खबर आने लग गई कि जो Raj Kundra है, एक काफी फेमस पर्सनालिटी बिजनेसमैन आप कह सकते हो, उनको अरेस्ट कर लिया गया है mumbai police के द्वारा फॉर मेकिंग पॉर्न फिल्म्स। यहां पर आप देख पाएंगे Raj Kundra arrested by Mumbai police for allegedly making porn films publishing on mobile apps. तो इसके बारे में डिटेल्स से तो हम समझेंगे ही कि एग्जैक्टली ये पूरा मामला है क्या, क्यों अरेस्ट किया गया, किस एक्ट के तहत किया गया। लेकिन जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि क्या भारत में जो पॉर्न है क्या वो इलीगल है, क्या उसको देखना इलीगल है या फिर उसको बनाना इलीगल है, क्या है पूरा मामला, उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। तो काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले तो हम देखेंगे कि एग्जैक्टली हम इसके बारे में क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि मुंबई की जो क्राइम ब्रांच है उसके अंदर एक और सेल है जिसका नाम है प्रॉपर्टी सेल। प्रॉपर्टी सेल के द्वारा Raj Kundra को अरेस्ट कर लिया गया है for connection with the case of pornography racket busted. मतलब कि mumbai police ने, अगर आपको याद हो, 3-4 महीने पहले फरवरी के आसपास जो एक pornography का रैकेट था उसको बस्ट किया था और उसके बाद से कई लोगों को अरेस्ट किया गया। टोटल बताया जा रहा है कि 9 लोगों को यहां पर अरेस्ट किया जा चुका है और उसी समय यहां पर कई सारे जो केसेस वगैरह हैं वो रजिस्टर किए गए, पूछताछ की गई और फाइनली जाकर यहां पर एक जो सबसे बड़ा नाम है यहां पर Raj Kundra, उनको अरेस्ट कर लिया गया। इनफैक्ट आप देख सकते हो जो mumbai police है उनका कहना है he is the key conspirator of this case. मतलब कि यहां पर जो सबसे बड़ा रोल है वो Raj Kundra का बताया जा रहा है इस पूरे pornography रैकेट के अंदर। और mumbai police ने क्लियर कह दिया है कि हमारे पास सफिशिएंट एविडेंस है इस पूरे केस के तहत। और मैं आपको बता दूं कि कल देर रात को ही 8 बजे के आसपास Raj Kundra को प्रॉपर्टी सेल के द्वारा बुलाया गया, mumbai police के द्वारा बुलाया गया और उनसे क्वेश्चनिंग की गई और फाइनली जाकर 11 बजे के आसपास खबर आने लग गई कि फाइनली mumbai police ने उनको अरेस्ट कर लिया है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो उनके जस्ट पहले यहां पर एक और पर्सन है उमेश कामत, उनको भी mumbai police ने बातचीत किया, अरेस्ट किया था और उसके उन्होंने बताया था कि वो Raj Kundra की जो कंपनी है उसके अंदर काम करता है। तो मैं भी पूछताछ के अंदर काफी कुछ चीजें सामने आई होंगी जिसके बारे में अभी mumbai police ने सब कुछ बताया नहीं है। लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि किस एक्ट के तहत यहां पर mumbai police ने अरेस्ट किया है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो पूरा मामला है आपको 3 एक्ट के तहत देखना है। एक है आपका इंडियन पीनल कोड हो गया, दूसरा है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 में जो आया था, और एक और यहां पर एक्ट है indecent representation of women prohibition act. और ये सारी चीजें mumbai police के द्वारा फोर्थ ऑफ फरवरी 2021 इसी साल यहां पर रजिस्टर किया गया था। तो क्वेश्चन अब यहां पर यह आता है कि mumbai police ने किस तरह से ये जो पूरा रैकेट है उसको बस्ट किया। तो मैं आपको बता दूं कि mumbai police के द्वारा बताया जा रहा है कि कई सारे फिल्म प्रोडक्शन कंपनी हैं जो कि पोर्नोग्राफिक वीडियोस जो है वो यंग वुमेन का लेते हैं। आपको पता है जो मुंबई है वो एक प्रकार से फिल्म इंडस्ट्री के तौर पर जाना जाता है। काफी सारी जो महिलाएं हैं, यंग वुमेन हैं, पूरे देश भर से वो वो मुंबई जाती हैं, कई सारे सपने लेकर जाती हैं, लेकिन वहां पर कहीं ना कहीं इस तरह की जो फिल्म प्रोडक्शन कंपनी है उनके चक्कर में आ जाती हैं और उसके बाद उनका जो pornography है इस तरह की चीजें करवाया जाता है और फिर फाइनली पॉर्न साइट्स के ऊपर, मोबाइल ऐप्स के ऊपर अपलोड कर दिया जाता है। तो ये वाला जो पर्टिकुलर रैकेट है इसको फोर्थ ऑफ फरवरी को क्या हुआ था कि जो मुंबई क्राइम क्राइम ब्रांच है उसके अंदर मैंने आपको बताया प्रॉपर्टी सेल, उसके एक ऑफिशियल ने यहां पर रेड किया था एक बंगलो में, मलाड, मुंबई के अंदर मलाड के अंदर एक बंगलो है, वहां पर रेड किया था और फाइनली जाकर करीब पांच लोगों को यहां पर गिरफ्तार कर लिया जब सारी चीजें वहां पर पाई गईं। और ये जितने भी पांच लोगों को पहले अरेस्ट किया गया था उनका इन्वॉल्वमेंट बताया गया कि जो मैन हो गए, वुमेन हो गए, जो भी लोग आते हैं यहां पर फिल्म में काम करने के लिए, बड़े-बड़े सपने देखने के लिए, तो उस समय उनको ल्योर किया जाता है। उनको बोला जाता है कि अगर आपको बड़े फिल्म में काम करना है, बड़े टीवी सीरियल्स में काम करना है, तो पहले आपको यहां पर पोर्नोग्राफिक फिल्म में एक्ट करना होगा। तो फोर्सफुली एक प्रकार से आप कह सकते हो कि यहां पर उनको कहा जाता है और फाइनली जो भी पॉर्न के वीडियोस वगैरह हैं वो यहां पर शूट किए जाते हैं और उसको अपलोड कर दिया जाता है। अगर आप इसके रेवेन्यू मॉडल को देखोगे तो मैं आपको बताऊं तो अभी का ये जो पूरा मामला है फोर्थ फरवरी से जो स्टार्ट हुआ था, उसमें बताया जा रहा है कि इनकी एक कम एक एप्लीकेशन है, इसका नाम है हॉट हिट मूवीज। ये एप्लीकेशन है जिसमें सब्सक्राइबर्स उसको डाउनलोड करते हैं और पॉर्न को देखने के लिए यहां पर पेमेंट करते हैं और इसी की थ्रू यहां पर लैक्स ऑफ रुपीस यहां पर जो फिल्म प्रोडक्शन कंपनीज हैं वो एक प्रकार से जो है चलाती हैं अपना। और मे भी हो सकता है कि यहां पर जिस प्रकार से Raj Kundra को अरेस्ट किया गया होगा तो ये पूरा जो प्लानिंग है उनके द्वारा किया जा सकता है। देखिए अभी भी मैं कह रहा हूं कि किया जा सकता है, मे भी हो सकता है, क्योंकि mumbai police ने बोला है फाइनली ये सारी चीजें कोर्ट के अंदर सिद्ध होनी है। तो पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट मैं भी आपको सब कुछ यहां पर नहीं बोल सकता। अब mumbai police की जिम्मेदारी है कि किस तरह से वो अपने केस को कोर्ट के अंदर साबित कर पाती है ताकि जो Raj Kundra है उनको फाइनली जेल भेजा जा सकेगा। और मैं आपको यह भी बता दूं कि ऐसा नहीं है कि कोई एक सिंगल कंपनी है जो कि सिर्फ Raj Kundra के द्वारा चलाया जा रहा था। There are several such production companies आप देखोगे जो कि यंग वुमेन के ऊपर प्रे करते हैं और यहां पर बॉलीवुड के अंदर, टीवी इंडस्ट्रीज के अंदर जो काम करने आती हैं महिलाएं, उनको अल्टीमेटली कॉम्प्रोमाइज करना होता है कई लो, कई लोगों के साथ, ताकि वो बिग बजट बॉलीवुड मूवीज में काम कर सकें। और ये भी बताया गया है mumbai police के द्वारा कि मुंबई के अंदर बहुत सारे जो बंगलोज हैं वहां पर उसको रेंट पे लिया जाता है और सारी चीजें अगेन शूट करके अपलोड की जाती हैं और पूरा जो लैक्स ऑफ रुपीज हैं रेवेन्यू में वो यहां पर कमा पाते हैं। तो ये तो पूरा हमने अभी समझ लिया कि एग्जैक्टली हुआ क्या था, क्यों अरेस्ट किया गया है। लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि कौन से एक्ट के तहत भारत के अंदर ये जो pornography है वो गवर्न की जाती है। तो मैं आपको बता दूं कि सबसे बड़ा जो कानून है हमारे देश में क्राइम को लेकर, तो आपको पता होगा यह है इंडियन पीनल कोड 1860। लेकिन 1860 में जो कोड आया था, अब आप खुद सोच के देखो, उस समय तो इंटरनेट जैसी चीजें थी नहीं, नॉन एग्जिस्टेंट था, तो उसके अंदर डायरेक्टली एज सच आपको pornography के बारे में नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ, उसके अंदर सेक्शन 354 ए है जो कि बोलता है कि अगर आप फोर्सफुली किसी को पॉर्न दिखाते हो तो ये एक ऑफेंस माना जाएगा, क्योंकि जो डिग्निटी है वुमेन की उसको ये कॉम्प्रोमाइज करता है। बस यही इतना है इंडियन पीनल कोड के अंदर। लेकिन जो सबसे मेजर एक्ट आज, आज के डेट में आप कह सकते हो, क्योंकि सब कुछ ऑनलाइन चलता है आज के डेट में, तो जो मेजर एक्ट है वो है आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000, जिसको 2008 में भी अमेंड किया गया था। और इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है क्लियरली सेक्शन 67 के अंदर दैट पब्लिशिंग और transmission of obscene material in electronic form. तो ऑब्सीन मटेरियल क्या हो गया, जैसे pornography हो गया, ये इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में अगर आप इसको पब्लिश करते हो या फिर ट्रांसमिट करते हो, अब ध्यान रखना यहां पर कहीं पर यह नहीं लिखा गया है वॉचिंग पॉर्न, ठीक है, यहां पर लिखा गया है कि अगर आप पब्लिश करते हो, मतलब आप उसको बनाते हो कोई भी ऑब्सीन मटेरियल, या फिर आप उसको ट्रांसमिट करते हो, अगर आप अपने व्हाट्सएप से किसी दूसरे को भेजते हो, तो ये सारी चीजें ऑफेंस मानी जाएंगी। इसके अलावा सेक्शन 67 ए है जिसके अंदर यहां पर क्या पनिशमेंट होगा, 5 साल 10 साल, उसके बारे में मेंशन किया हुआ है। इसके अलावा एक और चीज मैं आपको बताता हूं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के अंदर ही सेक्शन 67 बी है, उसके अंदर चिल्ड्रन को लेकर स्पेसिफिकली लिखा हुआ है, क्योंकि आपने देखा होगा हमेशा अगर बातचीत चलती है pornography की, तो जो सबसे बड़ा क्राइम माना जाता है वो है बच्चों के साथ यहां पर pornography करना। एंड मैं समझता हूं कि ये बहुत ही घिनौनी चीज है, क्योंकि आप बचपन से ही किसी बच्चे का जो पूरा जीवन है वो डिसाइड कर दे रहे हो, उसको छीन ले रहे हो, बहुत ही घिनौनी हरकत होती है चाइल्ड pornography. तो यहां पर सेक्शन 67 में बी में क्लियरली लिखा हुआ है transmission and publication of porn depicting children as punishable. और इसके अंदर यह भी बोला गया है फर्दर कि टेक्स्ट हो गया, कलेक्टिंग, डाउनलोडिंग या फिर ब्राउजिंग, आप ब्राउज भी कर रहे हो चाइल्ड pornography को तो भी उसको यहां पर पनिशेबल माना जाएगा। तो चाइल्ड pornography को लेकर तो कोई डाउट नहीं है कि यहां पर एक तरह से पूरा क्राइम है, चाहे आप देख रहे हो, पब्लिश कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो। लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि ओवरऑल यहां पर फाइनली हम क्या कह सकते हैं कि क्या जो पॉर्न है वो इलीगल है India में। देखिए कहीं पर भी मैंने आपको यह नहीं बोला कि वॉचिंग पॉर्न इज इलीगल, तो watching porn is not illegal आप ऐसा कह सकते हो मे बी अगर आप इसको एक्ट को प्लेनली देखोगे, ऊपर ऊपर तौर से एक्ट को देखोगे। लेकिन एक्ट तो क्या होते हैं, इसको फर्दर यहां पर रिफाइन किया जाता है, उसको कोर्ट जो है उसको फर्दर समझने की कोशिश करता है। लेकिन यहां पर आप ये इलीगल नहीं है वॉचिंग पॉर्न आप कह पाओगे, लेकिन अगर आप किसी दूसरे को फोर्स करते हो तो वो इलीगल माना जाएगा। तो पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना है, अगर आप किसी को फोर्स कर रहे हो पॉर्न देखने के लिए तो यहां पर इलीगल माना जाएगा। इसके अलावा यहां पर अगर आप पॉर्न को कलेक्ट करते हो, ब्राउज करते हो, आप वेबसाइट पर जाते हो, ब्राउज करते हो, तो उसके अंदर क्लियरली लिखा हुआ है कि ये इलीगल है, तो 5 साल की सजा हो सकती है, 5 से 10 लाख रुपए की भी फाइन लगाया जा सकता है। अब आप जस्ट इमेजिन करके देखो, पॉर्न जो है वो कितना ज्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा कलेक्ट करना। मतलब कि कोई पर्सन वॉच कर रहा है, आप कह रहे हो कि पॉर्न देखना गलत नहीं है, इलीगल नहीं है भारत में, लेकिन आप उसको कलेक्ट तो करोगे ना, आप उसको ब्राउज करोगे, तो ब्राउज तो इलीगल हो गया, तो ऑटोमेटिकली ये माना जाता है कि कोई पर्सन अगर पॉर्न देख रहा है तो वो अपने आप में इलीगल हो जाता है। तो इसको इस प्रकार से आप इंटरप्रेट कर सकते हो। और जहां तक बच्चों की बात है, 18 साल से नीचे बच्चों का अगर pornography हो रहा है, देख रहा है कोई भी, तो वो तो पूरी तरह से इलीगल है। इसी की वजह से आप देखोगे पिछले साल आपको याद होगा सरकार के द्वारा यहां पर 857 जो पॉर्न साइट्स हैं उसको बैन किया गया था। ये पूरा मामला क्या था कि कई सारे जो एक्टिविस्ट हैं वो सुप्रीम कोर्ट चले गए थे और सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बाद से कुछ इस तरह की प्रकार की चीजें ली गई थी कि 857 जो पॉर्न साइट्स हैं और स्पेसिफिकली यहां पर ध्यान दिया गया था कि जो जो बच्चों से रिलेटेड pornography है उसको यहां पर बैन किया जाए। तो ये पूरा मामला है दोस्तों। आई होप कि काफी कुछ इधर जानने को आपको मिला होगा ये पूरा मामला क्या था, अभी प्रेजेंट में सिचुएशन क्या है, तो थोड़ी सी दुविधा है इस चीज को लेकर, बट आई होप कि आपको काफी कुछ समझ में आ गया होगा जो भी मैंने एक्ट वगैरह आपको इसके बारे में बताया। जाने से पहले एक, एक क्वेश्चन है आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग। यहां पर महाराष्ट्र पुलिस ने क्या किया था, जो इंटरपोल होता है ना, आपने सुना होगा इंटरनेशनल जो इंटरपोल हो गया, उनसे एक सॉफ्टवेयर लिया था ताकि जो चाइल्ड pornography है उसको ट्रैक डाउन किया जा सके। जो जो यहां पर प्रोडक्शन इंडस्ट्री है जो इस, इस तरह के काम कर रही है चाइल्ड pornography को लेकर, उनको ट्रैक डाउन करो और जो है उनको अरेस्ट करो। तो इसके लिए महाराष्ट्र पुलिस ने इंटरपोल से एक सॉफ्टवेयर लिया था। तो क्या आप मुझे बता सकते हो कि वो सॉफ्टवेयर का क्या नाम था? ये काफी न्यूज में चल रहा था इसी साल, और इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, अलग अलग सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो यहां पर आ सकते हैं। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी स्टेट exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, डेफिनेटली आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए, study I Q dot com पर जाइए, बहुत ही अफोर्डेबल रेट्स पर सारी चीजें आपको यहां पर उपलब्ध करा दी जाती हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.